नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, Tata Steel ने जो dividend 51 रुपया का दिया था, तो वो dividend कई लोगों के अकाउंट में अभी तक पहुंच नहीं पाया है, जबकि जिनके भी अकाउंट में वो पहुंचना था वो पहुंच जाना चाहिए। तो जो dividend था ये Tata Steel ने 2 जुलाई से देना स्टार्ट कर दिया था और जब 2 जुलाई से उन्होंने देना स्टार्ट किया था तो हर व्यक्ति के जो भी Tata Steel के शेयर होल्डर्स थे सबके बैंक अकाउंट में नहीं पहुंचा था। तो उस दौरान कई लोगों ने जब पूछा था तो मैंने एक वीडियो बना करके बताया था कि क्यों सबके अकाउंट में एक साथ नहीं पहुंचा है, और उसका रिप्लाई ये था क्योंकि Tata Steel के द्वारा 7 चरणों में dividend दिया जा रहा था। तो उन्होंने बोला था कि 15 से 20 दिन का समय लगेगा dividend को पहुंचने में। तो अब इस बात को गुजरे हुए काफ़ी समय हो गया है, लेकिन आज की तारीख में भी कई लोगों का dividend उनके बैंक अकाउंट्स में पहुंचा नहीं है। तो इसके पीछे कई कारण हो सकते हैं। तो आपको क्या करना है, क्या स्टेप आपको उठाने हैं, इसी के बारे में हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो इस चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक करिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा। तो दोस्तों, जो चीज़ें मैं आपको समझाने वाला हूँ उसके लिए मैंने अपना एक ब्लॉग बनाया है, तो वहाँ पर मैं आपको ले चलता हूँ और दिखाने का प्रयास करता हूँ। आपको मौका मिले तो उस ब्लॉग को आप पढ़ भी सकते हैं। तो गूगल पे आपको जाना है और जो मैंने ब्लॉग बनाया है उसको आपको सर्च करना है। आपको टाइप करना है moneynestblog.com, ठीक है। इस तरीके से आप सर्च करिए। सर्च करने के बाद में आपको कुछ इस तरीके के ऑप्शन मिल जाएंगे। तो यहाँ पर भी कुछ मैंने पहले से डाल रखा है, तो ये पोस्टें आपको यहाँ पर नज़र आ रही हैं। तो आपको सीधे होम पेज पे जाना है, ये आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। वहाँ पर क्लिक करने के बाद में आप अगर नीचे की ओर जाएंगे तो जो रीसेंट पोस्ट है यहाँ पर, जहाँ मैंने लिखा हुआ है मोस्ट रीसेंट पोस्ट, यहाँ पे यह मिल जाएगा। जो Tata Steel का dividend नहीं आया इसके बारे में मैंने बता रखा है। इन केस आप बाद में भी अगर इस को पोस्ट को देखना चाहते हैं, बाद में मान लीजिए नीचे चला जाए, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, जो यहाँ पर ये 3 लाइन देख रहे हैं आपको यहाँ पर क्लिक करना है। इसके बाद में आपको ये जो ब्लॉग वाला बना हुआ है यहाँ पर ड्रॉप डाउन पे यहाँ पे क्लिक करना है और उसके बाद में आपको चले जाना है स्टॉक मार्केट में। चलिए हम यहाँ पर यहीं से जाते हैं, जो कि आपके हमेशा के लिए हो जाए। तो यहाँ पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप वहाँ पर क्लिक करेंगे तो जो भी स्टॉक मार्केट के सेगमेंट में मैं ब्लॉग डालूंगा वो सारा यहाँ पर आ जाएगा। तो ये Tata Steel वाला है, इसको मैं ओपन करता हूँ और इसके माध्यम से आपको बताता हूँ। ये तो आपको पता होगा कि 51 रुपया प्रति शेयर के हिसाब से Tata Steel ने dividend की घोषणा की थी और इस dividend की जो एक्स डेट थी वो थी 15 जून 2022। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, और ये 51 रुपया का है।
तो इसके बारे में भी मैं यहाँ पर देखिए, यहाँ पे मैंने वीडियोस के लिंक दे रखे हैं, इसमें मैंने डिविडेंड क्यों नहीं आ रहा है तो इन्हीं सब के बारे में बात किया हुआ है। तो आप लोग अगर चाहिएगा तो उसको देख लीजिएगा, आपको एक साथ में ये सारे वीडियोस यहाँ पर मिल जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए नीचे की ओर जब आते हैं तो यहाँ पे पेमेंट डेट क्या लिखी है, 28 जुलाई 2022, जो कि बीत चुकी है। और आज मैं जब ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो तारीख है करीब 30 जुलाई 2022, लेकिन आज की तारीख में भी कुछ लोगों का नहीं आया है। तो क्योंकि मेरे पास Tata Steel का स्टॉक नहीं था तो मैं इसको अच्छे से कवर नहीं कर पा रहा था कि मैं कैसे देखूं, कैसे ट्रैक करूं। तो इसी दौरान में मेरे एक सब्सक्राइबर का इंस्टाग्राम पे मैसेज आता है और वो बताते हैं कि उनका डिविडेंड अभी तक नहीं आया है। तो मैंने कहा अब उनकी ही बात को हम आगे रखते हैं और ट्विटर पर मैं गया, यहाँ पर आप देख रहे होंगे Tata Steel को मैंने फॉलो किया और यहाँ कमेंट किया उनको कि dividend still not credited in bank account, what should I do. तो उसका जो Tata Steel की ओर से जवाब दिया गया, तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि उन्होंने कहा thank you writing to us, please DM us your folio number और डीमैट नंबर। तो उन्होंने ये जवाब दे दिया। उसके बाद में हमने उनको DM किया, यहाँ पर आप देख रहे होंगे। तो ये जो क्लाइंट आईडी है, यूनिक क्लाइंट आईडी है, डीमैट अकाउंट नंबर है, DP ID है, ये मेरे उन सब्सक्राइबर का है जिसको कि मैंने यहाँ पर हाइड कर रखा है। और यहाँ पर मैंने अबाउट में दिया कि dividend not credited bank account, और उसके बाद में उनकी ओर से एक डिफ़ॉल्ट मैसेज आता है, thank you for details, our team will get in touch with you. तो आप यहाँ पर देख रहे होंगे 19 तारीख का उनका जवाब था, 20 तारीख तक को मैंने वेट किया लेकिन उनका कोई रिप्लाई नहीं आया। तो 20 को फिर मैंने उनको फिर से मैसेज किया कि when will I get my answer please. उसके बाद में देखिए उनका क्या जवाब आता है कि dear Varun, thank you for writing us. अब ये बोलते हैं कि आप अपनी डिटेल्स को शेयर करिए इस मेल आईडी पर, ठीक है। ये आपको मेल आईडी यहाँ पर मेंशन की हुई है। तो इस मेल आईडी को मैंने अपने सब्सक्राइबर को दिया और मैंने कहा कि आप अपने डिटेल्स के साथ में उनको आप मेल कीजिए। तो उन्होंने मेल किया और उस मेल का रिप्लाई क्या आया वो मैं आपको नीचे ले चल के दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देखिए उन्होंने बता रखा है कि उनका जो डिविडेंड अमाउंट 2 जुलाई 2022 को भेजा गया था 459 रुपीज़ का, तो वो रिजेक्ट हो गया। तो अब ये बता रहे हैं कि जो आपका अमाउंट है, इतने अमाउंट का आपको डिमांड ड्राफ्ट के द्वारा डिविडेंड भेजा जाएगा, ठीक है। और किस एड्रेस पे भेजा जाएगा, जो एड्रेस आपके डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट के साथ में रजिस्टर्ड आपने किया होगा उसी एड्रेस पर आपका जो डिमांड ड्राफ्ट है वो भेजा जाएगा, अभी भेजा गया नहीं है। तो इनको वेट करना होगा, 1-2 महीने तक वेट करें। इनकेस मान लीजिए अगर तब भी नहीं आता है तो आपको फिर से आपको मेल करिए Tata Steel को या फिर आप उनको कॉल करिए। और इसी ब्लॉग में अगर आप नीचे की ओर आएंगे तो यहाँ पर देखिए मैंने नंबर भी डाल रखे हैं, ये टेलीफोन नंबर है, इस पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं और ये मेल आईडी है, यहाँ पे आप इनको मेल कर सकते हैं जिनका भी अभी तक डिविडेंड Tata Steel का उनके बैंक अकाउंट में नहीं आया है वो लोग। और सिर्फ Tata Steel के ही बारे में ऐसा नहीं है, जिस भी कंपनी का आपका डिविडेंड नहीं आ रहा है आपको यही प्रोसेस फॉलो करनी है। आपकी मदद मैं हर बार नहीं कर पाऊँगा भाई, आपको भी खुद जागरूक रहना पड़ेगा अपने डिविडेंड अमाउंट के लिए और साथ में ट्रैक करते रहना पड़ेगा डिविडेंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। कई लोग मेरे को जानने वाले हैं जिनके कि 250-250 कंपनी, आप कितना वो ट्रैक करेंगे, उनको तो रिकॉर्ड नहीं रख पाएंगे, भूल जाएंगे किसका डिविडेंड आया किसका नहीं आया, तो वो एक अलग मान लीजिए मैटर है। तो जो भी लोगों का डिविडेंड नहीं आया है आप लोगों को कांटेक्ट करना पड़ेगा। एक बार फ़ोन नहीं उठता है, दो बार फ़ोन नहीं उठता है, आपको बार बार ये ट्राई करते रहना पड़ेगा, ठीक है। और आप अगर मान लीजिए एक साल पहले का भी डिविडेंड है उसको भी आप क्लेम करिए, उसके लिए भी आप प्रयास करिए, ठीक है। मेरे ख्याल से जो मुझे जानकारी है थोड़ा बहुत, अभी मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है, शायद 7 साल तक का डिविडेंड आप क्लेम कर सकते हैं और उसके बाद अगर आप क्लेम नहीं कर पाएंगे, क्योंकि वो बताते हैं कि जो डिविडेंड अमाउंट होता है वो वेलफेयर में लगा दिया जाता है, जो भी वेलफेयर के काम होते हैं वहाँ पर लगा दिया जाता है। तो इस तरीके से मैंने भी प्रोसेस किया, तो आपको यहाँ पर मालूम चल गया मेल के द्वारा जो Tata Steel के द्वारा आया कि इनका डिविडेंड क्यों नहीं आ पाया, क्योंकि इनका जो डिविडेंड था वो रिजेक्ट हो गया। ये बता रहे हैं कि बैंक के द्वारा रिजेक्ट हो गया। तो ऐसे ही कई कारण हो सकते हैं, सबके लिए अलग अलग कारण हो सकते हैं। किसी व्यक्ति के लिए कोई कारण होगा, किसी व्यक्ति के लिए कोई कारण होगा। मैंने एक पहले जो, अगर ये ऊपर मैं आपको ले चलता हूँ, ये वाला जो मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, ये देखिए, तो इसमें कौन सा था, ये वाला, what happen if dividend is not received in my bank account. इस पर क्लिक करेंगे तो इसमें मेरे ख्याल से मैंने आईटीसी के बारे में बात की हुई है। तो उस समय जब मैं ये वीडियो मैंने बनाया था तो जिन सब्सक्राइबर के लेकर के मैंने ये वीडियो बनाया था तो वहाँ पर प्रॉब्लम दूसरी थी। वहाँ पर आईटीसी वालों ने कहा था कि जो उनका बैंक अकाउंट है वो अपडेट नहीं है और इसलिए उनका वो रिजेक्ट हो गया था, नहीं जा पाया था। और उन्होंने कहा था कि आपको ये बैंक जो डिटेल्स हैं उसको अपने ब्रोकर के साथ में अपडेट कर लेना है, क्योंकि उनके केस में क्या था कि उनका जो बैंक था वो मर्ज हुआ था दूसरे बैंक में, तो एक ये भी कारण था कि जिसके कारण से उनका डिविडेंड नहीं आ पाया था। और जब इन्होंने कांटेक्ट किया था आईटीसी को तो उन्होंने बोला था कि आपको ड्राफ्ट के द्वारा भेजा जाएगा और मेरे ख्याल से उन्होंने मेरे 45 दिन का बोला था, 45 दिन के अंदर आपका पहुंच जाएगा। लेकिन 45 दिन से पहले ही मेरे ख्याल से, मुझे एग्जैक्ट डेट नहीं याद है और टाइम ड्यूरेशन क्या था वो भी नहीं याद है, उससे पहले ही डिमांड ड्राफ्ट तो दूर छोड़िए, वो पैसा डायरेक्ट उनके बैंक अकाउंट में आ गया। उन्होंने मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज भी किया था कि उनका पैसा आ गया है। तो क्यों नहीं आ रहा है ये आपको कोई नहीं बता सकता है। सिर्फ जिस कंपनी का शेयर आप होल्ड करते हैं उनसे जब आप कांटेक्ट करेंगे तभी वो आपको बता पाएंगे कि किस कारण से आपका डिविडेंड आपके बैंक अकाउंट में नहीं पहुंचा है। इस बात को एकदम गांठ बांध लीजिए। तो दोस्तों मुझे लगता है कि आपको चीज़ें समझ में आई होंगी और जिन भी लोगों का डिविडेंड नहीं आया वो लोग प्रयास करेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और आप मेरे ब्लॉग को विज़िट करते रहा करिए समय समय पर। मैं वहाँ पर नई नई जानकारियाँ अपनी सामर्थ्य के हिसाब से डालता रहता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।